Green up Geo 4G, emergency calls only.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों देख सकते हैं कि मेरे हाथ में है Redmi का नोट 8 मोबाइल और आपके किसी भी Redmi के फ़ोन में अगर TalkBack की प्रॉब्लम हो जाती है या TalkBack लग जाता है तो इसको रिमूव कैसे करते हैं यही मैं बताने वाला हूँ।
Camera, button. Double tap to open. Swipe up to unlock.
तो देखिए यहाँ पे आपका टच काम करता नहीं है।
Paragraph, cap, camera, cap, cap, camera.
जैसे कि मैं टच करके दिखा देता हूँ, ये देख सकते हो कि टच यहाँ पे काम नहीं कर रहा है, बस यहाँ पे कुछ साउंड आ रही है मोबाइल से।
Cap, cap, what, paragraphs.
वैसे तो इसको बंद करने का एक सिंपल तरीका होता है जो मैं लास्ट में बताऊँगा आपको, जिसमें आपको क्या करना होता है कि वॉल्यूम प्लस की और नेगेटिव की, यानी कि दोनों को पकड़ करके आपको तीन सेकंड तक होल्ड करना होता है, इससे आपका TalkBack OFF हो जाता है। ओके, लेकिन यहाँ पे मैं आपको जो तरीका बताने वाला हूँ वो कारगर होगा सभी मॉडल्स के ऊपर और यहाँ पे आप इसको परमानेंटली क्लोज कर पाएंगे।
Words. Characters.
तो इसके लिए क्या करना है आपको कि टू फिंगर से इसको टच करना है और इसके बाद इसको ऑपरेट करना है।
Geo 4G, em- Swipe up to unlock.
टू फिंगर से ही इसका आपको पैटर्न लॉक ओपन करना है।
Pattern started. Pattern cleared.
टू फिंगर से जब आप इसको ऑपरेट करोगे तो आपको ऐसा लगेगा नॉर्मल मोड में जैसे आप ऑपरेट करते हो उसी तरह से आप कर पाओगे।
Pattern device unlocked. System launcher. Weather. Double tap to activate. Double tap and hold to long press.
इसके बाद टू फिंगर आपको यहाँ पे सेटिंग पे टच करना है, तो टू फिंगर से टच करना है, ठीक है।
Settings.
तो आपको यहाँ पे दो तीन बार टच करना है।
App lock.
इसके बाद इसका लॉक आपको यहाँ पे टू फिंगर से ओपन कर लेना है, ठीक है।
Cell ads. Cell added. Cell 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 ads. Cell added. App is starting.
इसके बाद आपको क्या करना है कि इसको टू फिंगर से स्क्रॉल डाउन करना है और आपको जाना है एडिशनल सेटिंग पे।
Settings.
तो एडिशनल सेटिंग पे आपको जाके इस तरह से अगर एक फिंगर से करना चाहते हो तो एक फिंगर से, वरना टू फिंगर से करना चाहते हो तो टू फिंगर से। तो आपको एडिशनल सेटिंग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको मिल जाता है एक्सेसिबिलिटी।
Additional settings.
अब एक्सेसिबिलिटी पे आपको इस तरह से क्लिक करना है।
Double accessibility.
तो इस तरह से आप क्लिक करोगे, जैसे ही करोगे इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, एक्सेसिबिलिटी खुल जाएगी आपके सामने।
Accessibility. Back button. Double tap to activate.
अब क्या करना है आपको कि ये TalkBack दिख रहा है आपको, यहाँ पे आपको क्लिक करना है टू फिंगर से या सिंगल फिंगर से।
Talk.
सिंगल फिंगर से करोगे तो यहाँ पे आपको दो तीन बार क्लिक करना है।
When TalkBack is on, it provides spoken feedback so that you can use your device without looking at the screen.
इसके बाद यहाँ पे आपका जो TalkBack आ रहा है इसको आपको ऑफ कर देना है। एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि ये TalkBack का जो वाटर मार्क आ रहा है ये इस वजह से आ रहा है क्योंकि यहाँ पे ऑन है।
This can be helpful for people who are blind or partially sighted.
किसी किसी केस में हो सकता है कि वाटर मार्क आपके मोबाइल पे नहीं आए, तो आपको क्या करना है कि इसको यहाँ पे इस तरह से दो तीन बार टच करके इस तरह से करोगे तो यहाँ पे आएगा, तो ओके कर देना है आपको।
To navigate using TalkBack, swipe right or left to move between items. Access. Tapping OK will stop TalkBack. OK.
तो आपका TalkBack यहाँ पे ऑफ हो गया।
TalkBack off.
तो इस तरह से आप TalkBack को रिमूव कर सकते हो। I hope कि आपको समझ में आ गया। कोई दिक्कत होती है, कोई परेशानी होती है, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।